Chanakya IAS academy में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं reusable launch vehicle के बारे में, जिसे हाल ही में isro ने लॉन्च किया है। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन ने एक बड़ी सफलता हासिल करते हुए reusable launch vehicle autonomous landing mission का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है। इसे reusable launch vehicle के विकास में एक महत्वपूर्ण कदम माना जा रहा है। isro और उसके सहयोगियों ने aeronautical test range Chitradurga, Karnataka में इस टेस्ट को सफलतापूर्वक पूरा किया। इस मिशन को DRDO और इंडियन एयरफोर्स की मदद से पूरा किया गया है। अगर इसकी टेस्टिंग हाइलाइट्स की बात करें तो ये दुनिया में पहला मौका था जब एक विंग बॉडी को हेलीकॉप्टर की मदद से 4.5 किलोमीटर की ऊंचाई पर ले जाया गया और रनवे पे ऑटोनॉमस लैंडिंग के लिए रिलीज किया गया। Reusable launch vehicle को भारतीय वायुसेना के एक चिनुक हेलीकॉप्टर के द्वारा एक अंडर स्लंग लोड के रूप में 4.5 किलोमीटर की ऊंचाई पर ले जाकर रिलीज किया गया। रिलीज किए जाने के बाद rlv एकीकृत नेविगेशन और कंट्रोल सिस्टम को फॉलो करते हुए लैंडिंग के लिए अप्रोच किया और सफलतापूर्वक अपनी ऑटोनॉमस लैंडिंग पूरी की। यह vehicle landing space re entry landing के समान थी, जिस प्रकार कोई स्पेसक्राफ्ट अर्थ के लिए अप्रोच करता है जो हाई स्पीड और मानव रहित लैंडिंग के समान थी। RLV टीडी प्रोजेक्ट की अगर बात करें तो wing RLV TD vehicle project testing की एक नई सीरीज है जो स्पेस में कम लागत वाली पहुंच को सक्षम बनाने के लिए जरूरी है। यह प्रोजेक्ट रीयूजेबल लॉन्च के लिए आवश्यक टेक्नोलॉजी के विकास का एक महत्वपूर्ण भाग है। isro का rlv टीडी एक एयरक्राफ्ट की तरह दिखता है। इसमें एक फ्यूजलेस, एक नोज कैप, एक डबल डेल्टा विंग्स और ट्विन वर्टिकल टेल्स होते हैं। इस प्रोजेक्ट के उद्देश्य की अगर बात करें तो isro के अनुसार इस प्रोजेक्ट की मदद से भारत के reusable two stage orbital launch vehicle project को आगे बढ़ाने में काफी मदद मिलेगी। isro ने मई 2016 में हेक्स मिशन के तहत विंग rlv टीडी व्हीकल के री एंट्री की टेस्टिंग की थी। हाइपरसोनिक सब ऑर्बिटल व्हीकल की इस टेस्टिंग को एक मेजर बूस्ट के रूप में देखा गया है। rlv टीडी का उपयोग hypersonic flight, autonomous landing, return flight experiment, powered cruise flight, scramjet propulsion experiment जैसी टेक्नोलॉजी को विकसित करने के लिए किया जाएगा। isro की तरफ से वर्ष 2010 में rlv के पहले टेस्टिंग की शुरुआत की गई थी, लेकिन तकनीकी कारणों से इसकी टेस्टिंग को टाल दिया गया था। rlv प्रोजेक्ट में विशेष रिसर्च के बाद इसे पुनः 23 मई 2016 में लॉन्च किया गया। इस टेस्टिंग को isro की ओर से एक बेबी स्टेप बताया गया था। इस टेस्ट के तहत 1.75 टन का rlv टीडी ले जाने वाला एक रॉकेट 91.1 सेकंड के लिए अंतरिक्ष में लॉन्च किया गया था, जो लगभग 56 किलोमीटर की ऊंचाई तक पहुंचा था।
अब अगर बात करें इस टेक्नोलॉजी की उपयोगिता की, तो नासा पहले से इस तरह की टेक्नोलॉजी का अपनी स्पेस मिशनों में उपयोग कर रहा है। आज की स्पेस रेस में रीयूजेबल लॉन्च टेक्नोलॉजी कम लागत में कार्य करने वाली विश्वसनीय और ऑन डिमांड मोड टेक्नोलॉजी है। स्पेस लॉन्च व्हीकल में लगभग 80 से 87% लागत व्हीकल के स्ट्रक्चर पर खर्च की जाती है। इसकी तुलना में प्रोपेलेंट की लागत न्यूनतम है। रीयूजेबल लॉन्च टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में private space agency space X ने वर्ष 2017 से अपने फॉल्कन 9 और फॉल्कन हैवी रॉकेट के साथ आंशिक रूप से लॉन्च सिस्टम को पुनर्जीवित किया है। इसके साथ ही हमारा आज का ये टॉपिक यहीं पर कंप्लीट होता है। आप हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you so much. Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.